हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको कुछ स्पेशल बताने वाला हूँ। वो स्पेशल ये है कि यदि आप इंटरमीडिएट की परीक्षा देने जा रहे हैं या कक्षा ग्यारह में हैं या दस में हैं, सभी के लिए ये वीडियो बहुत हितकर है। क्योंकि फ्रेंड्स, इसमें मैं बताना चाहूँगा कि किस प्रकार से बोर्ड परीक्षा में कॉपी लिखी जाती है और जिससे विद्यार्थी बोर्ड टॉप कर जाते हैं, पूरे स्टेट को टॉप कर जाते हैं। आज मैं वो ट्रिक बताने जा रहा हूँ, इसको देखते हैं। और यहाँ मैं सबसे पहले प्रश्न पत्र दिखा रहा हूँ, ये प्री बोर्ड का है। इसके बाद मैं ये दिखाऊंगा कि इसकी कॉपी लिखी कैसे जाती है, ये भी दिखाऊंगा। और इसको खाली समय में ही देखें और अपने आप में सुधार करें कि हमें कौन, हमें कौन सी कमी है जिस वजह से हम अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाते हैं। तो ये वीडियो आपके अंदर एक नया जुनून भरेगा, एक नई उमंग लाएगा, जिससे आप बहुत अच्छा परीक्षा में करेंगे। और जब आप अच्छा करेंगे तो उसकी उत्कृष्टता आपको एक अच्छे मुकाम पर लेके जाएगी। तो सबसे पहले इस प्रश्न पत्र को देख लीजिए, क्योंकि इसके बाद फिर मैं आपको आंसर कॉपी दिखाऊंगा कि कैसे कॉपी को अच्छे ढंग से लिखा जाता है, जिसमें हमारे इंग्लिश में सौ में लगभग 95 प्लस अंक आएँ, वो वीडियो मैं आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले इस प्रश्न पत्र को देख लें। प्री बोर्ड पेपर है, एग्जामिनेशन 2023-24, सब्जेक्ट इंग्लिश है, क्लास ट्वेल्थ है। टाइम अलाउड तीन घंटे पंद्रह मिनट होता है, सभी जानते हैं। मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स हंड्रेड, सॉन्ग का पेपर है। और यहाँ बताना चाहूँगा, first fifteen minutes are allotted to the candidate for reading the question paper. पंद्रह मिनट इसलिए दिए जाते हैं ताकि आप पेपर को व्यवस्थित पढ़ लें। लेकिन यदि आप स्मार्ट स्टूडेंट हैं तो आप ये पंद्रह मिनट का जो काम पेपर है ना, पेपर को पढ़ें नहीं, केवल पाँच मिनट में ही पढ़ लें और अपना काम चालू कर दें, तो ये दस मिनट आपके प्लस हो जाएंगे, तीन घंटे दस मिनट हो जाएंगे। आगे देखते हैं, this question paper is divided into four section. और ये पेपर जो है वो चार भागों में बटा है, ए बी सी डी, चार भागों में बटा है। ठीक, आगे क्या निर्देश हैं, all questions from all the sections are compulsory. मतलब जितने भी क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं फ्रेंड्स, ये सारे ही क्वेश्चन आपको पेपर में, आंसर में लिखने हैं, एक भी प्रश्न आपको छोड़ना नहीं है। आगे दिया गया है marks are indicated against each question. प्रत्येक क्वेश्चन के बाद इसका अंक निर्धारित है कि ये कितने नंबर का है। ठीक, तो इसको बड़े जुनून के साथ देखेंगे और हम एक सुधार करेंगे। उस सुधार की बदौलत हम अच्छे मुकाम पे पहुँच सकते हैं। और एक बात और कहना चाहेंगे कि जीतने वाले व्यक्ति कोई काम अलग नहीं करते हैं, वो केवल अलग ढंग से करते हैं। चौबीस घंटे आपके पास हैं, चौबीस घंटे सभी के पास होते हैं, ठीक है। लेकिन करना क्या है, अपने वर्क में स्मार्टनेस लानी होगी। आपको स्मार्ट वर्क करना होगा, हार्ड वर्क नहीं करना होगा। चलो देखते हैं इसके आगे। सबसे पहले ये पेपर देख जाइए। यहाँ से क्वेश्चन नंबर एक हमारा स्टार्ट हो गया, वन से थ्री तक है। Read the following passage carefully and answer the question that follow. शायद है आपने इसका एग्जाम दिया भी हो, लेकिन इसको आप दोबारा से देखेंगे और कैसे करना है। सबसे पहले आप क्वेश्चन पेपर को मैं दिखा देता हूँ, और इसके बाद मैं आपको आंसर कॉपी दिखाऊंगा कि कैसे इसको लिखते हैं। यहाँ देख लेते हैं, इधर देखते हैं। इसके बाद हमारा write a letter to the editor of newspaper about frequent breakdown of electricity in your locality. तो इस प्रकार से पहले ये पेपर देख लें, ताकि जब आपको मैं आंसर कॉपी दिखाऊं तो आपको ये दुविधा ना हो कि ये प्रश्न कौन सा है, क्योंकि कॉपी में क्वेश्चन नहीं लिखे जाते हैं, सीधा सीधा आंसर होता है। इस वजह से पेपर को दिखाना हमारा ज़रूरी हो गया है। यहाँ पे देखते हैं, ये फ्रेंड्स हमारा ग्रामर सेक्शन है, तो यहाँ इसको देख लेते हैं क्या क्या पूछा जाता है इसमें। ये सारा कुछ है इसमें। इसके बाद यहाँ देखेंगे, ये इसलिए देख लीजिए ताकि आप जैसे कोई क्वेश्चन का आंसर देखते हैं तो आप इसको बैक करके ये देख लेंगे कि प्रश्न में पूछा क्या गया है, है ना। तो आप ये नहीं समझ कह पाएंगे कि कहाँ से रख दिया गया है, कौन सा आंसर है। तो पहले क्वेश्चन को देखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ देख लें, ये सेक्शन बी है और ये क्वेश्चन नंबर एट है। एट का जो कुछ भाग है वो यहाँ देखेंगे और इस प्रकार से आप इसको देखते रहेंगे। ये हमारा क्वेश्चन पेपर होगा। क्वेश्चन में केवल बारह क्वेश्चन दिए गए हैं। अब देखते हैं इनकी आंसर, इनके आंसर देखते हैं। यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स, हमारा पाँच मिनट का ये लगभग छः मिनट का हमारा पेपर है, तो इसको बैक कर कर आप क्वेश्चन नंबर मिला करके आंसर देखें। तो यहाँ देखें सेक्शन ए जो है इस प्रकार कैसे पहले हिंट करना है, an old man dot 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 always be weak. तो यहाँ से अब मैं इसको पढ़ के नहीं बताऊँगा, आप इसको देख करके ही पढ़ लें और इसका सही से मूल्यांकन कर लें, समझ लें कि ऐसे पेपर लिखा जाता है, ऐसे हेडिंग डाली जाती है, है ना। अब मैं पढ़ के नहीं बताऊंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, दो घंटे में पूरा नहीं होगा। यहाँ देख सकते हैं आप। इसके बाद यहाँ देखें इसका शेष भाग, ये वोकैब पोर्शन है। आप इसको अगर कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कहाँ पे असुविधा हो रही है या कैसा लगा है आपको। इस प्रकार यहाँ देख लें, ये सेक्शन बी है, question number second, role of the women in the, in modern India. इसके बाद आगे देखेंगे role of women in modern India, और ये एट होम लिखा है। इसके बाद आगे देखेंगे यहाँ पे, और इसी तरीके से आपको कॉपी में लिखना है। गारंटी करता हूँ आपको 95 प्लस अंक ज़रूर मिलेंगे पेपर में, कोई रोक नहीं सकता। एग्जाम, एग्जामिनर कॉपी देख करके ही अपने पेन से अंक उगलेगा। इसके बाद देखते हैं ये आगे की हेडिंग है in the field of business, और यहाँ पे लास्ट में कंक्लूजन छोड़ना है आपको। आप स्केच भी बदल सकते हैं, थोड़ा सजा के लिख सकते हैं। एक बात और याद रखेंगे, लास्ट में आप कुछ अच्छी पंक्तियाँ भी छोड़ सकते हैं अच्छे अंक लेने के लिए। ये एक स्पेशल विद्यार्थी की पहचान होती है, जो भी ऐसा करता है उसको बहुत अच्छे अंक मिलते हैं बिना किसी डिफ़िकल्टी के। इसके बाद यहाँ देखेंगे ये क्वेश्चन थ्री है, letter to the letter to editor, पत्र है। इस प्रकार से आपको पत्र लिखना है, समझ लें इसको और अपने में सुधार करें। जब तक सुधार नहीं करोगे तब तक कुछ होने वाला नहीं है। मेहनत तो सबसे ज़्यादा गधा करता है, लेकिन उसका सम्मान कितना होता है, लेकिन जो स्मार्ट वर्क करता है उसी की पहचान समाज में होती है, ये भी ध्यान रखें। इस प्रकार से देखेंगे इसको, यहाँ देखेंगे और यहाँ पे ये समाप्त हो गया है। अब देखते हो सेक्शन सी है, यहाँ पे इसको देखना है। यहाँ पे देखेंगे ये ग्रामर पोर्शन है, इसको थोड़ा दिमाग लगा के करना है। यहाँ देख लें, और इस विधि से लिखा तो आपका हंड्रेड परसेंट कल्याण होना तय है। यहाँ देखते हैं इसके यूज भी हैं, एग्जाम्पल सहित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में जो हमारी स्टोरी थी उसका ये अनुवाद किया गया है यहाँ पे।
कहते हैं ना, जीतने वाले कोई काम अलग नहीं करते हैं, बल्कि अलग ढंग से करते हैं। तो स्मार्टनेस अपने अंदर लाइए। मैंने आपको एक प्रारूप दिखाया है, उस पर आप कितना खरे उतरते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। मैं आपको होशियार नहीं बना रहा हूँ, मैं आपको स्मार्ट बना रहा हूँ कि आप थोड़ा सुधार करके बहुत अच्छे मंजिल पे पहुँच सकते हैं। और यहाँ पे देखते हैं, ये सेक्शन डी है, क्वेश्चन नंबर सेवन है। प्रश्न आप बैक करके वीडियो प्रश्न पहले प्रश्न पत्र पढ़ लें, उसके बाद आंसर यहाँ देखें। ये क्वेश्चन नंबर सेवन का शेष भाग है इधर वाला, और ये क्वेश्चन नंबर सेवन का बी है ना, यहाँ देखेंगे इसको। क्वेश्चन नंबर सेवन का जो आंसर है, सेवन का बी, वो यहाँ पे है। ये यहाँ देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट है, और यहाँ देखते हैं इस प्रकार से ऐसे लिखना है। ये लॉन्ग आंसर है, इस प्रकार से आपको लिखना है। आप चाहो तो वीडियो रोक करके एक अपना लोकल का रिहर्सल कर सकते हैं, है ना। एग्ज़ाम से पहले एक रिहर्सल ज़रूर कर लें, क्योंकि जो गलतियाँ हों वो पहले ही हो जाएं, एग्ज़ाम में ना हो, ऐसा प्रयास करना है। यहाँ तक देखते हैं, इसके बाद आगे देखते हैं इसके भाग को। यहाँ पर देखेंगे ये शेष भाग है यहाँ पे। और नहीं कहते हैं कि पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी ताकत के साथ, पूरे माइंड के साथ आपको परीक्षा में बैठना है और एक अच्छा परफॉर्म करना है। नहीं कहते हैं मिटा दो खाक हस्ती में गर मर्तबा चाहो, दाना खाक में मिलके ही गुले गुलजार होता है। यहाँ देखिए, यहाँ देखें, देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन जो कि पोएट्री संबंधित है, उसके आंसर यहाँ पे दिए गए हैं। और इसके बाद आगे देखते हैं, यहाँ देखते हैं। और फ्रेंड्स, गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि we all, we all all we all we all are under karma, हम सभी कर्म के ही अधीन हैं। और कहा जाता है वर्क is worship, कर्म ही पूजा है। तो अपना कर्म सही दिशा में करते रहिए, ईमानदारी से करते रहिए, सफलता आपके कदम जरूर चूमेगी। शेष भाग वो यहाँ पे देखें आप। और इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। इसके बाद यहाँ देखते हैं, यहाँ पे फ्रेंड देखते हैं ये हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह बी है। इसका आंसर आप देखिए, इस प्रकार से आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसको इस प्रकार देखेंगे। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ए है जो कि लास्ट है। अब इस प्रकार से देखेंगे इसको। और यहाँ देखते हैं इसका अगला भाग, क्वेश्चन का शेष भाग।
तो यहाँ कंक्लूजन हो गया है और ये समाप्त हो गया है। इस प्रकार से आपको कॉपी लिखनी है और यदि आप ऐसा कर पाते हैं तो आप एग्ज़ाम के बाद आपका रिज़ल्ट निकले तो आप ज़रूर कमेंट करके बताएँ कि आपको कैसा अचीवमेंट हुआ है। तो आज के लिए इतना ही। आपका दिन मंगलमय हो। Thank you very much.